वन्दे ब्रह्म पुरादिपम् श्रि सहजा नंदम् चमो लाक्षरम् श्रे अस्कारण सत्गुनेक निलयम् श्रे प्राग जिम् भावता ब्रह्मो पासन धारकं गुरुहरिम् यग्नम् तथा योगिनम् प्रित्तेवं प्रमुखं महांत मनिशं श्री जी स्वरूपं मुदां महिमानो महिमा प्रवचन मालामा सवने सास्टांग प्रणाम जैस्वामिनाराण हैपी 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 वचनाम्र द्विशताब दिमोस्व हैपी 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 प्रमुखं स्वामी महाराण शताब दिमोस्व हेपी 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 श्री वचनाम्रत निरूपण नैमीशारंड्यक्षत्रनों वचनाम्रत आपने माची रहाचिये सारंपूर दिग्य धामनी अंदर जिवाखाचनना दरबारमा भगवान स्वामिनाराणे श्रुवत भागवात ना प्रसमस्कंदने वंचावानों प्रारंब करागवतो और एनी अंदर माहराजे वाद करी कि ज्या अगर मनोमय चक्रनी धारा कुण्ठीत सही जाए त्या अगर नमीशारंड्यक्षत्र जानवू मुक्तानन स्वामि ये लागवो प्रश्न पूछो कि माहराज मनोमय चक्र कोने केवाई अने अनी धाराशों केवाई अध्यात्पिंग बार्गमा आबदी जीनी जीने वातो पन समझवी अनिबारिय बाबच्छे खाली पदमासन वाळी आखो बन करीने मुर्तिनू द्यान करव ये टलू परियाप्त न थी खाली दण्डवात प्रदेक्ष्णाने माडा करवा ये परियाप्त न थी परंतु साथे साथे भगवाने आपने बुद्धी आपी छे थुड़ा उंडा उत्रीने मनोमय चक्र शूँछे दारा शूँछे इंद्रियों अंतकरण शूँछे जिवात्मा शूँछे परमात्मा शूँछे माया शूँछे ब्रह्मा शूँछे येना अनुसंधन नियंदर पणापने गिनान प्राप्त करवूँज जरूरी छे मुक्तानन स्वामिना प्रष्ठन उत्तर माहराज आपता कैवू अने यह नएनी धारा ते दसिंद्रियो छेम जानू अने ते इंद्रियो रोपजे मन्नी धारा ते जे ठे काने गसा येने बुठी थाई तेने नैमिशारिंड क्षित्र जानु अने ते ठेकाणे जब तप प्रध्यान पुजा ए आदिक जे सुकृत तेनो आरंब करेशे ते दिन दिन प्रत्ति वृद्धी पामे एवो जे नमी शारणक्षेत्र ते जे ठेकाणे बगवान ना एकान देग साधूर रहता हो ते ठेकाणे जानुबू महराज एकिटली सुन्दर और अद्बूद्री रजुवात और समझूत्ती आपी कि आ मनोमई चक्रे आपनु मन छे आपनने मन छे इवो विचार आपनने क्यारे आवे छे खरो अने मनने आदक सिंद्रियो रुपी धारा छे येनो विचार पन आपने करिये छे खरा गणाने कदा ख्याल पण नहीं होई के दस इंद्रियो कई कई छे आपनु गोळ ने खोल बदू बेगु चालतू आए छे अन्तरमाने उंडान मा डोक्यू करवानो आपनी बासे समय न थी ने विचार पन न थी आपनी पांच गणाने इंद्रियो चे येन पांच करमेंद्रियो चे जे इंद्रियो द्वारा आपने गणान प्राप्त करी शक्ये एनु नाम गणाने इंद्रिय केवाए नेत्र इंद्रिय नियाईशास्त्र नियंदर क्यवामायों के शब्दार्त इंद्रिय इंद्रिय द्वारा आपने जे पदार्त नु गिणान था येनु नाम इंद्रिय क्यवाई इंद्रिय क्यवाई आखो द्वारा आपनने रूपनु गिणान थाई छे इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्यम ग्णानम प्रत्यक्षम आप्रत्यक्ष ग्णान केवुँगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगु अने एक गाय छे एवो प्रकारनों ग्णान थेओ याने ग्णान इंद्रिय द्वारा ग्णान प्राप्त थेओ दूदने जोईने आपने थाए कि आ दूद सपेच छे ने ठंडू छे ये दूदनों ग्णान कान द्वारा शब्द सामळिये एन कैये के कुत्रानों अवाज, बिलाडानों अवाज, मनुष्यनों अवाज, अमारा गुरुहरी प्रमुक्ष्वामी महराज और महंस्वामी महरादनों अवाज, एक कान द्वारा गडान थेओ अने रस्ना इंद्रिय एना उपर कई पन लाडूनो टुकुडो के पेंडानो कड मुखवामा आवेने आपने ख्याल आवेके पेंडो छे गलो छे लाडू छे गलो छे तो आपने शब्दनु ग्णान थाई छे रस्नु ग्णान थाई छे पर्षनु ग्णान थाई छे शब्दा स्पर्ष रूपनु ग्णान थाई छे शब्दा स्पर्ष रूप रसने गंदनु ग्णान थाई छे યे પांच ગ્યા,હ્મિંત્ણ વિસ્ળ્ળો દ્વારા થાને પાંચ કરમિંત્ર્યો દ્વાੱઈંત્ વાંત્વ પાની પાય कार्य करिये छे, पाद द्वारा, पक द्वारा चालिये छे, तो आँ मन्नी दस इंद्रियों छे, ए यानू धारा छे, अनि महराजे कवु के ज्या जवाती आपनी इंद्रियों नी धारा कुंठी थाई जाए, अडि ए विशेवसुदी जायने आँक द्वारा जुवे, तो खरो परंतु आँक द्वारा भगवानने संतना दर्शन करे, पड न जुवानु न जुवे, न साबलवनु न साबले, न बुलवानु न बुले, यनो स्पर्ष न करोजु यनो स्पर्ष न करे, तो समझूओ कि ये नैमी इशारेन क्षित्र मा आयोँ छे अले महराजे त्या सुधी कहुँ कि एवा ठेकाणे जब करवा मा आवे तप करवा मा आवे व्रत करवा मा आवे ध्यान के पूजा करवा मा आवे तो दिवसे दिवसे येमा वृद्धी पामे एवुजे नैमी इशारेन क्षित्र क्या आगल छे उत्तर भारत नी उपी नी अंदर सितापूर नी बाजु मा जे नैमी इशारेन वन छे त्यानी वात नथी करता महराज के जे ठेकाणे भगवान ना एकांतिक सादू रहता होज ते ठेकाणे जानू महराजना आ उप्सावेला अक्षरोने वांचीने विचारवानी जरुड़ शे बोल लेटरमा लखवामायू छे बगवानना एवा एकांतिक सादू ज्यां रहता होज ये ठेकानाने नमी शारण छेत्र जानवू। ये ठेकाने नमी शारण ख्षेत्र छे। नमी शारण ख्षेत्र ये भुमी विशेश नहीं, जग्या विशेश नहीं, थान विशेश नहीं परंतो। महराद नो क्यवानो निर्देश चेके पगवानना परम एकान्तिक साधू छे, ए नहीं शारण तिर्थनु मुर्तिमान स्वरुप छेके जना योगमा अववाथी। आपना इंद्रिंव अंतकरण नी धारा बुठी थाये छे, आपना इंद्रिंव अंतकरण नी अंदर विशेवास्ना विकार रहेला छे, ये नाश पामे छे, परम पवित्र बने छे, अने जे जिवात्माना इंद्रियों अंतकरणनी धारावो जगत ना पंच विशे तरफ वड़े छे त्यांती पाची वड़े अने बगवानना सरूपमा केंद्रित थाए ए बाजो जोवानों खावानों बोलवानों सामळवानों मननंचिंतन करवानों आपने संकल्प सुध्धा न ठाए न जibly बने के ज्यारे बगवानना एकांतिक साधुना योग मा आविये त्यारे नयमीशारें क्षेत्र मा जैईये त्यारे नैमिशारिन क्षेत्र इतले हर्ता फर्ता साधू पर्म एकांतिक साधू भगवान ना एकांतिक साधू शब्दनों प्रयोक केरो छे एकांतेक शब्दनों अर्थ एताई छे के जेना इंद्रियों अंतकर्णी वृत्तिनों अंत एक मात्र परमात्मानी अंदर थेलो छे एकस्मिन अंताह परब्रम्मानी यस्चत सह एकांतिकाह जेना मान इंद्रियों अंतकर्णी वृत्तिनों अंत भगवानना स्वरुपनी अंदर थेलो छे एनु मन भगवान सिवा विजु काई मनन करतू नथी एनी आखो भगवान सिवा विजु काई जोती नथी एनो कान भगवानना महिमानु गान सिवा विजुके सामबरती नथी। वैराज्य, भग्ती, नीती, सदाचार, सैयं, ब्रह्मचारिय, साधुता, परोकार, सहनशिल्ता, आवा साधुताना अनंत कल्यान कारी गुणो रहा छे। अने पोताना योगनी अंदर आवेला कोई पन नीच नालायक अधमने पापी जीवनो पन उद्धार करवानी, येना जीवभावने टालवानी ब्रह्मरुप करवानी वासनाने टालवानी शक्ती जनी पासे छे। एने भगवानना एकांतिक साधु केवाय अने एकांतिक साधु एडलेक गुणाती संद अक्षरब्रम्म गुणाती तानन स्वामी। महराज पोति वचनामर्त मा पाने पाने अक्षरब्रम्मनो परम एकांतिक साधुनो भगवानना उत्तम भक्तनो महिमा गाय छे, के ज्यना योगे करीने मोक्षनो द्वारु गाडू थाए छे, ज्यना योगे करीने आपनामे एकांतिक दर्म सिद्ध थाए छे, ज्यनी कुपाये करीने आपना सोभाव प्रकुर्ती वासन तडी जाए छे, अने जना समागमे करीने जनी साथे प्रीती ने आत्मवुद्धी करवा थी आपने आत्माने परमात्पनों साक्षात कार थाई छे न भगवाननों साक्षात कार थाई छे आवाश शब्दों महराज ये वचना मरत्मा लख्या छे ने शास्त्रों नी अंदर पणिवा संतना मह अद्भूत अद्भूत वात्व लखी छे। अद्भूत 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 वात्व लखी छे। जीवरिते मुक्तानन स्वामियें संतना महिमानू किर्थन गायो ने पच्छी गुणाजितानन स्वामियें केक आवा किर्थनों सांबल्या पच्छी हम लागे के चारे चार वेदनों सार अने शास्त्र मात्रनों सार आप पदो नियंदर मुक्ती दिदो। नारद मेरे संत से अधिकन कोई कमला मेरो करत उपासन मान चपलता दोई कमला मेरो करत उपासन मान चपलता दोई यद्यपिवास दियो में उरपर संत समन ही सोई नारद मेरे संत से अधिकन कोई नारद मेरे संत से अधिकन कोई बगवान नारजी ने कैच नारजी अनन्त कोटी ब्रह्मान नियंदर मारा माटे आवा परमेकातिक संत सिवाय मने अधिक कहीं लागतो नथी कमला मेरो करत उपासन मान चपलता धोई मान नो त्याक करीने बुद्धिबतता नो त्याक करीने होश्यारी नो त्याक करीने चपडता नो चंचरता नो त्याक करीने लक्ष्मी जी मारी सेवा ने परीचरिया करे शे, मारी अरदांगी नी दर्मपत्नी छे कमला एक्टे लक्ष्मी जी कमला मेरो करत उपासन मान चपलता धोई यद्यपी वास दियो में उरपर बगवान कैशे लक्ष्मिजी ने मेवार रदैमा स्थान आपूछे अनि मारी अधिज्य भग्ज गादी न सिहासन उपर बाजुमा बैसे शे तोपन संत सम नहीं सोई तोपन लक्ष्मिजी संतनी तु मलामा न आवे विचार्वा जिवी भाबत छे महराजी लक्ष्मी नरणी मुर्ति वर्तालमा पदरावी छे गणाबदा मंदिरुमनी अंदर मुर्तिव छे परंतु य litष्मिजी करता पन बगवान पोती मके छे кे आवा परम एकान्तिक साधू लक्ष्मिजी करता पन वद जारिमने वाला शे, यद्यपी वास दियो में उरपुर संत समनाई सोई नारद मेरे संत से अधीक नकोई। मुक्तानन स्वामिनुवा पद आख्याको साम्बलवा जेवुने एनी अंदरहिला मर्म सिद्धान्तने रहस्यने समझवा जेवुँछे। भूको भार हरू संतन हित करू छाया करदोई, जो मेरे संत को रतियक दुवे तेही चड़ दारू में खोई, नारद मेरे संत से अधीकन खोई। नारजी मारे कदा संतना माटे आखी पुरुत्ति नो भार वहन करवो, पड़े तो वहन करवा माटे तैयार छो। अने संतना माथाव पर तिक हो, एजस्ती स्तुर्य नो ताप आपतो होई। तड़को संतने लागतो होई तो एवा समयनी अंदर उमारा कमबल करता आपन वधारे कोमल करार विंद येना माथाव पर राखी ने येने संतने चायो करियापू। भूको भार हरू संतन हित संतना माटे करू छाया कर दोई। जो मेरे संत को रती एक दुवे तेही जड़ डारू में कोई। नारद मेरे संत से अधिकन कोई। मारा संतनी कोई निंदा करे, टीका करे, अपमान करे, तिरस्कार करे, द्रोह करे गसातु बोले। तो त्यामने लेश, मात्रपन, दया नत्यावति आना अनुसंतन्दान्नी अंदर माहराज ये वच्नावर्तमा करू छे कि अमारू तो क्योयो दयालू सोभाव। जगन्नात्पुरीमा वीचरण करता करता आव्या अन्टेवक्ते। इंदर ज्युम्न सरुवार्ना तबो काठाव पर तपश्चर्या करता ता पदमास लगावी ध्यानमा बैठा तान एक नागणो बाव। आगू येने कहू के ब्रमचारी तांदल जानी लिली भाजी तो पशुपंखिमा जिवातमा छे एम आ वनस्पतिमा पण जीव छे। बाटे अने नही तोडिये अने जो तोडिये तो इंसा थाए। प्यारे नागडा बावायमना डारवापी ने कहू के ब्रमचारी अमारी आगना नही पाळो तो आ तलवारे करिन तमारू मस्तक कापी नाख्षू तोपण में डर्या नही अने लिली भाजी तोडिये नही एतलो अमारो दयाडू सोभाव परंतो अमारा भक्तना माटे कोई गसाता शब्द बोले तो येनी जीव कापी नाख्ये। अमारा संतना माटे वक्रदर्ष्टी करिने जूभे तो येनी आँख फोडी नाख्ये। अमारा संतना उपवार कोई हाथ उठावे तोना हाथ कापी नाकि त्यां आमने दया नथी रहती अने भगवान विष्णुए तो त्यां सुधी कहो कि कदाच मारो पोतानो हाथ संतना माथा उपडे मारवा माटे ताड़न करवा माटे तो मारा हाथ ने पन कापी नाकू अने मारा हैया करता पण अने मारी अर्दांगे नी लक्ष्मिजी करता पण मने वधारे संत वाला छे। अदभूत अदभूत रेते महीमा शास्त्रों नी अंदर संतना माटे गवायो छे। जो मेरे संतको रती एक दुवे, तेही चल दारू में खोई, नारद मेरे संत से अधीक न खोई। अने अंतिम पंक्तिमा मुक्तान स्वामी त्या सुधी आपने जान पणु आपे छे, जागरत करे छे, आपना रदैना कमाड उघारी नाखे एवी प्रकाना शब्दों मुके छे। जिननरतन धरी संतन से व्या तिननी जजना निविगोई। जिननरतन धरी संतन से व्या तिननी जजना निवगोई। मुक्तानन्द कहतयु मोहन, प्रियमोय जननीरमोही नारद मोरे, संत से अधिकान कोई नारद मेरे, संत से अधिकान कोई जीन नरत न धरी संत न सेवा, जेने जेने या भारतमाने दुनियामा मनुष्दे दारण करिने संत न समागम नती करू, संत न इशर्णागती नती लिदि, संत नी आगना प्रमाने पतानू जीवन नती बनायो, तो एणे पतानी मानू खोलो वगवोचे जीन नरतन धरी संतन सेवा तिननीज जननी व्यगोई येने पोतानी माने उगोवी छे अने इतला माटेतो महान कवियोने संतोने आपने इतलो तकोर करी जाये छे के जननी जनतो भक्त जनका दाता का शोर नहीतो रेजे वांजणी मत गुमाविश्णूर महिलावने उपदे法 शापिने बेशब्दो कया शेक तारे बाड़ाकने जन्म अपपो होई तो भक्तने जन्म आपजे अत्पातो दानवीर्णने जन्म आपजे अत्पा शुर्वीर्णने जन्म आपजे पण आ दुनियामा एवा बाड़कने जन्म न आपती के पुरुथी उपर भार वधे अने तारो खोडोन तारी कुख वगोवे नहीं तो रहे जे वांजडी मत गुमा विश्णूर एना करता बाड़कने जन्म नी आपे तो सारू छे मुक्तानन स्वामी समझावे चेक जैने पुताना माताने के बाड़क तरिके पुत्रत के जन्म लिदो मनुष्व देधारन कली न आवा गुणाती संतनो समागम नथी करो एने पुतानी मातानो खोडो वगवोश्य मुक्तानन्द कहतयु मोहन प्रियमोय सोहिन निर्मोही प्रियमोय जन निर्मोही जे निर्मोही छे जनामा मान नथी स्वाद नथी दिहाविबान नथी कपड नथी दंब नथी चड नथी प्रपंच नथी दुनिया ना कोईपन पदार्थ मालेश मात्र आसकती वासनाने कामना नथी एवा निर्मोही संत छे मने प्राण करता पण बजारे वाला छे आवा संत ज्या पन रहता होए एवा परम एकांती संत एटले हर्तु फर्तु नेमी शारिन ख्षत्र छे अन एटला माटे तो नर्सी मेताय गायो के 68 तिरत मारा संत ना चरने कोटी गंगा कोटी काशी रे लक्षमीजी अर्धांगना मारी ती मारा संत नी दासी रे अवा संतना चर्णनी अंदर करोडो गंगा ने करोडो काशी ने करोडो किदार नात रहाँ छे विद्रड़क पने हुमारी साथे मस्ती साथे विश्वास साथे भरोसा साथे आनन्नमै रिते हुमरी जबान्द्वरा इत्रुत अवश्य कहिश कि जेने जेने एक वकद जेने जेने एक वकद युगी जी महराद ना शास्त्री जी महराद ना प्रमुग स्वामी महराद ना दर्शन करा छे ने समझी लो के ए व्यक्तिय करोडो करोडो गंगा नी अंदर स्नान करूशे समझी लो के अने किदार नात्मी निचार धामनी यात्रा करीशे अने हुँ तो त्या सुदी कहो 68 तीरत नहीं अनन्त कोडी ब्रह्मांड़नी अन्दर जेटला जेटला पवित्र तीर्थो छे तमाम तीर्थोनी यात्रात करयानू पुन्य थाय याना करता अनन्त गणों पुन्य वर्तमान समय ने अंदर गुरुहरी महनस्वामी महरान दर्षन करोँ ने नत्थाय तो हुँ पत्राना स्वाना ना पत्रामा लख्या पुँआ आवो संतनो अधियत भूत महिमा छे पड़ आपने महिमानों महिमा विचारता नाती संतना महिमानों विचार करता नाती बगवान स्वामिनारणनी कंटी गड़ामा नाकी बगवान स्वामिनारणनों नाम बोलिये छे, बगवान स्वामिनारणनी माला पन फिरविये छे, बगवान स्वामिनारणना बनाविला मंदिरों नी अंदर वडताल अम्दावाद भोज गरडामा दर्शन करवा माटे जहिये छे, परंतु बगवान स्वामिनारणना वचनमा आपने भर्वस्वनतिक आपनू कल्याण क्या छे। आपने प्रत्यक्ष मल्याचे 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 प् अपने विशेष वात्व आपने आज वचनामरत ना मध्यम्थी, अवतिकलना प्रवचनमा सामढेशो सके नय को चास्तरांग प्रणा म एजास षामीनारान।